मंदिर में गर्वग्रह होगा पांच मंडप होंगे और वह भूतल पे होगा मंदिर तो वह मंदिर बन चुका है प्रथम तल पर जो अब निर्माना धीन है वहां राम दरबार होगा राजनेतिक बन गए या जो उनके अन्यूाई है जो उनमें भक्ती रखते हैं वह उनको राजनेतिक बना रहे हैं मर्यादा पुर्षुत्म को तो हम मर्यादा पुर्षुत्म मानते हैं और अगर वो मर्यादा पुर्षुत्म है तो उनसे राजनीत कैसे जूर सकती है तारीक को जो तिथी और महुर्त है वो लगबख साड़े बारा बजे है उससे पहले जो पूजा विजी है वो अभी शुरू हो चुकी है और वह पूजा विजी कल प्राता संभौता रामलला गर्वगरा में आएंगे विबिन प्रकार की जो पूजाएं है विबिन प्रकार के जो कारिकरम है जैसे उनका विबिन नदियों के जल से श्टनान होगा अभी शेख जिसे करते हैं यह तरह हजकल में होगा यह आने वाले दो तीन दिनों में इसी प्रकार जो देवों जो एक तरीके से भगवान को देवों का दर्शन कराना है और दर्शन का मतलब है कि वो पूरी निष्ठा के साथ मंत्रों चारण के साथ उनको उनके प्रतेक्ष रखने की बात है तो वह कारिकरम भी चलेगा अंत में जब 22 तारीक को साड़े बारा बजे शुब मोर्त होगा तो यह विश्वास लोगों का होता है और इस विश्वास को हम किसी प्रकार का इस विश्वास पर हम प्रश्न सूचक बिंदू नहीं उठा सकते हैं जो प्रान प्रतिश्ठा की है कुछ लोग हो सकता कहें प्रान प्रतिश्ठा का क्या मतलब है लेकिन प्रान प्रतिश्ठा का मतलब यह है कि मूर्ती में शक्ती हो और यह पूरे बिश्व को एक मानुस मनुष्र के स्वरूप से उपर उठकर भगवान के रूप में देख रहे हूं ऐसी शक्ति ऐसी उर्जा मंत्रों के उच्चारण और विविन कर्मकार्णों से होती है वह अप्रून की जाएगी मंदिर तो बन गया है मंदिर का जो स्वरूप है राम लला के मंदिर का आप इसको समझें यह मात्रों बात है राम लला के मंदिर में गर्वग्रह होगा पाँच मंडप होंगे और वो भूतल पे होगा मंदिर तो वो मंदिर बन चुका है प्रथम तल पर जो अब निर्माणा धीन है वहां राम दर्बार होगा वहां राम लला अपने पूरे राज्य की जिम्मेदारी के लिए एक दर्बार होगा जिसमें सीता जी होंगी उनके भ्राता होंगे उनके परम सेव खनमाणी होंगे और जो दूसरा तल है वह किवन अनुष्ठान के लिए है वो बिबिन प्रकार के यग बिबिन प्रकार के अनुष्ठान जो होंगे उनके लिए है तो यदि आप देखें तो एक तरीके से राम लला का मंदिर पूर्ण है और जो आपने स्व्यमी कहा पहले के जो मंदिर होते थे वो तो कभी-कभी पचास वर्ष और उसे अधिक समय में पूर्ण होते थे लेकिन वहाँ पर ऐसा नहीं है कि वहाँ भगवान इस्तापित नम्वे हो या वहाँ पर पूजा अर्चना न होती हो तो या तो एक तरीके से सही इस्तिशी को सही डंग से नहीं समझने जान कर नहीं समझने का प्रियास है देखे मैं राजनायतिक प्रश्णों का उत्तर तो नहीं देता मेरे अनुसाशन के तहत जो जिस ब्यवस्ता से हम निकले हैं उसमें वह उचित नहीं दिखाई देता लेकिन मेरे एक चीज समझ में नहीं आती कि भगवान राम राजनायतिक बन गए या जो उनके अन्युआई है जो उनमें भक्ति रखते हैं वह उनको राजनायतिक बना रहे हैं प्रश्री यह है क्या भगवान राम राजनायतिक बने हैं क्या भगवान राजनायतिक हो करके अलग-अलग लोगों को अलग-अलग दिख से देख रहे हैं क्या वो प्रश्रीक को अलग-अलग भक्ति की बेवस्ता कर रहे हैं क्या वो अलग-अलग लोगों को आशिरवात कर रहे हैं मर्यादा पुर्षुत्म को तो हम मर्यादा पुर्षुत्म मानते हैं और अगर वो मर्यादा पुर्षुत्म है तो उनसे राजनीत कैसे जूर सकती है इसलिए ये तो हमारा नजरी आए कि हम उसे राजनीत समझें लेकिन भगवान की दृष्टी जो सबके लिए समान है और जो मर्यादा पुर्शुत्तम है वो तो यथावत ही रहेंगे अबस्कारा